अनुभावी ALLAMAPRABHU जी भक्ति, कर्म और ज्ञान के प्रतिपादक थे। मनದ ಮುಂದಣ ಆಶೆಯೇ ಮಾಯೆ ಕಾಣ गुहेश्वरा। जाति, लिंग और जितने भी यहाँ पर मतभेद है उसे जड़ से मिटाने की कोशिश उन्होंने उसी संदर्भ में किया था। वो जो इच्छाएं उसके मन में पैदा होती है वही क्या है यहाँ पर माया है। ज्ञान से अज्ञान दूर होता है। क्रोध की, भय की आवश्यकता नहीं है, ना ही चिंता की आवश्यकता है। नमस्कार, मैं हूं हर्षिता, Vidhyaashram पीयू कॉलेज में Hindi लेक्चरर हूं। आज हम प्रथम I PUC के Hindi पाठ्य पुस्तक से मध्ययुगीन काव्य में से जो चौथा काव्य है SHARAN VACHANAMRITH, उसको अब हम देखेंगे। SHARAN VACHANAMRITH जो काव्य है उसको देखने से पहले उसके जो कवि है, उसके जो रचनाकार है, उनका परिचय हम पहले कर लेंगे। देखिए, ये जो SHARAN VACHANAMRITH है असल में ये कन्नड़ के वचन है। बारहवीं शती में कन्नड़ के प्रसिद्ध वचनकारों ने जिन वचनों की रचना की थी उन्हीं में से प्रसिद्ध एक एक वचन को लेकर यहाँ पर क्या है उसको Hindi में अनुवाद करके यहाँ पर आपके पाठ्य पुस्तक में दी गई है। देखिए, कन्नड़ साहित्य में बारहवीं शती में ही बारहवीं शती में ही कन्नड़ साहित्य में जो है शिव शरणों ने, वचनकारों ने यहाँ पर बहुत ही सुंदर से वचनों की यहाँ पर रचना किया है। बारहवीं शती के वचनकारों की जो साहित्य है, जो वचन साहित्य है, उसे कन्नड़ साहित्य में स्वर्ण युग यहाँ पर माना जाता है। कन्नड़ साहित्य में उस वचन साहित्य को यहाँ पर स्वर्ण युग माना जाता है। महात्मा BASAVANNA जी ने क्या किया था? विश्व मानव धर्म के विश्व मानव धर्म के प्रसार एवं प्रचार करने के लिए अध्यात्म योगी जो ALLAMAPRABHU जी है, ALLAMAPRABHU जी है, उनकी अध्यक्षता में अनुभव मंडप की स्थापना उन्होंने किया था। तो आइए अभी किन वचनकारों के वचनों को जो है आपकी पाठ्य पुस्तक में यहाँ पर दी गई है, हम आगे देखेंगे। पहले वचनकार है ALLAMAPRABHU जी। देखिए, ALLAMAPRABHU जी बारहवीं शती के बहुत ही सुप्रसिद्ध और सर्वश्रेष्ठ वचनकार यहाँ पर माने जाते हैं। सर्वश्रेष्ठ कन्नड़ साहित्य के वचनकार, बारहवीं शती के वचनकार ये माने जाते हैं। ये अनुभव मंडप के प्रथम अध्यक्ष थे।
BASAVANNA जी ने जिस अनुभव मंडप की रचना की थी उसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ALLAMAPRABHU जी थे। इनका जन्म शिवमोगा जिले के शिकारीपुरा के समीप बल्लीगावी में हुई। कहाँ पर हुई इनका जन्म? शिकारीपुरा के बल्लीगावी में इनका जन्म हुआ। हरिहर का प्रभुदेव रगड़े और चामरस का प्रभुलिंग लीले तथा अन्य शिवशरणों के वचनों में क्या है, हम इनके जीवन परिचय को देख सकते हैं। ये कर्मयोगी, वैराग्य मूर्ति, अनुभावी ALLAMAPRABHU जी भक्ति, कर्म और ज्ञान के प्रतिपादक थे। दूसरे वचनकार है BASAVANNA. देखिए बसवेश्वर, महात्मा बसवेश्वर जी का जन्म कर्नाटक के बीजापुर जिले के इंगळेश्वरा बागेवाड़ी नामक स्थल में शैवोपासक दंपति मादरसा और मादलांबिका के यह हुआ। इनका जन्म कहाँ पर हुआ? कर्नाटक के बीजापुर जिले के इंगळेश्वरा बागेवाड़ी अग्रहार में शैवोपासक ब्राह्मण दंपति मादरस मादलांबिके के यह हुआ। नेक्स्ट AKKAMAHADEVI. देखिए AKKAMAHADEVI जी अनुभव मंडप के महिला शिवशरणियों में से बहुत ही प्रमुख और प्रसिद्ध शिवशरणी है। AKKAMAHADEVI जी का जन्म शिवमोगा जिले के उडुतड़ी ग्राम में, कहाँ पर हुआ? शिवमोगा जिले के उडुतड़ी ग्राम में शिवभक्त दंपति निर्मल शेट्टी और माता सुमति के पुत्री के रूप में हुआ। ये तीनों, अभी जिन तीनों वचनकारों का परिचय हमने देखा, वो तीनों जो है यहाँ पर बारहवीं शती के कन्नड़ साहित्य के, बारहवीं शती कन्नड़ साहित्य के प्रसिद्ध वचनकार माने जाते हैं। अभी आपके पाठ्यपुस्तक में इन तीनों के एक एक प्रसिद्ध वचन को जो है यहाँ पर अनुदित करके दी गई है। देखिए बारहवीं शती में जितने भी शिवशरण हम देखते हैं, इन्होंने क्या करने का प्रयास यहाँ पर किया है, जाति, लिंग और जितने भी यहाँ पर मतभेद है उसे जड़ से मिटाने की कोशिश उन्होंने उसी संदर्भ में किया था। जिस संदर्भ में मतलब बारहवीं शती में जाति, धर्म और कुल को जो है इतना महत्व दिया जाता था और उसके साथ साथ इसी के नाम पर बहुत सारे मतभेद, अन्याय हुआ करते थे। तो ऐसे में उसी संदर्भ में जो है इन वचनकारों ने, इन साहित्यकारों ने क्या है यहाँ पर उसे सुधारने की एक कोशिश जो है यहाँ पर उन्होंने किया था। शिवशरणों के मतलब जितने भी वचनकार है, शिवशरण है, उनके जो वचन है वह क्या है, उनका ही अनुभव वचन के रूप में हम देख सकते हैं। उन्होंने जो अनुभव किया वही अनुभव और उस संदर्भ में जो समाज में चल रही थी उसी को ही क्या है विरोध करते हुए वो अपने वचनों की रचना यहाँ पर करते हैं। जिस तरह Hindi भक्ति काल में, जिस तरह Hindi साहित्य में हम कबीरदास जी, रैदास जी, इन सभी संत कवियों को देखते हैं, वो संत कवि यहाँ पर भक्ति भक्त कवि के साथ साथ अपनी दोहों में यहाँ पर क्या है भक्ति के साथ साथ नीतिपरक संदेश भी यहाँ पर देते हैं। यहाँ पर देखिए उदाहरण के लिए कबीरदास जी को ही ले लीजिए। कबीरदास जी ने यहाँ पर क्या किया है, जाति धर्म का विरोध किया था उस संदर्भ में, और उसके साथ साथ उन्होंने भी कहा था कि इस संसार में सिर्फ एक ही धर्म है, वह है मानव धर्म करके। वही भाव जो है हम इनके वचनों में भी देख सकते हैं। उन्हीं की तरह मतलब देखिए जो जाति का जो मतभेद है और उसके साथ साथ मूर्ति पूजा का जो खंडन उन्होंने किया था, वही यहाँ पर भी हम देख सकते हैं। कबीरदास जी की तरह ही मतलब भक्ति काल के भक्त कवि संत कवियों की तरह ही Hindi साहित्य में, कन्नड़ साहित्य में ये जो वचनकार है ALLAMAPRABHU जी, BASAVANNA, AKKAMAHADEVI, इन्होंने भी क्या किया, ये जो सारे जाति मतभेद सभी थे उनको यहाँ पर ये जो मतभेद थे उनको मिटाकर समानता प्राप्त करने की, मतलब समाज में समानता लाने की कोशिश यहाँ पर उन्होंने किया है अपने साहित्य के माध्यम से। समानता के साथ साथ उन्होंने ज़्यादा महत्वता यहाँ पर किस पर दी है, कर्म पर, कायक पर, वो यहाँ पर ज़्यादा प्राधान्यता अपने वचनों में उन्होंने दिया है। आध्यात्मिक योगी ALLAMAPRABHU जी की माया और बसवेश्वर जी का अनुभाव, उसके साथ साथ शिवशरणी AKKAMAHADEVI जी का लोकानुभाव जो है हम आगे इनके जो वचन है उसमें देख सकते हैं। आइए वो कौन से वचन है आगे यहाँ पर हम देखेंगे। प्रस्तुत वचनों को कर्नाटक बसव समिति बैंगलोर द्वारा संपादित पुस्तक से लिया गया है। Hindi भाषा के माध्यम से कन्नड़ शिवशरण मतलब जो वचनकार है उनके जो तत्व है, उनके जो विचारधाराएं है, उससे छात्रों को अवगत कराने के लिए, उससे विद्यार्थियों को अवगत कराने के लिए क्या है उनकी जो वचन है यहाँ पर आपके पाठ्यक्रम में दी गई है। तो आइए आगे वो कौन से वचन है हम यहाँ पर देखेंगे। देखिए पहला वचन जो है, पहला वचन जो है वो ALLAMAPRABHU जी का है। पहला वचन ALLAMAPRABHU जी का है, वह इस तरह है। कहते हैं कनक माया है, कनक माया नहीं। कहते हैं कामिनी माया है, कामिनी माया नहीं। कहते हैं माटी माया है, माटी माया नहीं। मन के आगे जो चाह है वही माया है गुहेश्वर।
देखिए, इसके अर्थ को जानने से पहले कन्नड़ में किस तरह ALLAMAPRABHU जी ने इसकी रचना की है उसको भी यहाँ पर हम देख लेंगे। कन्नड़ में ALLAMAPRABHU जी ने लिखा है, ಹೊನ್ನು ಮಾಯೆ ಎಂಬರು ಹೊನ್ನು ಮಾಯೆಯಲ್ಲ, ಹೆಣ್ಣು ಮಾಯೆ ಎಂಬರು ಹೆಣ್ಣು ಮಾಯೆಯಲ್ಲ, ಮಣ್ಣು ಮಾಯೆ ಎಂಬರು ಮಣ್ಣು ಮಾಯೆಯಲ್ಲ, ಮನದ ಮುಂದಣ ಆಶೆಯೇ ಮಾಯೆ ಕಾಣ ಗುಹೇಶ್ವರ. कितनी सुंदर से ALLAMAPRABHU जी ने इसकी रचना की है ना, यही इसकी मूल रूप है। उन्होंने जो आखिर में कहा यहाँ पर, मनದ ಮುಂದಣ ಆಶೆಯೇ ಮಾಯೆ ಕಾಣ ಗುಹೇಶ್ವರ। ये जो गुहेश्वरा है वो इनका अंकित नाम है। तो आइए अभी हम इसका जो अर्थ है उसे हम जानेंगे। देखिए यहाँ पर कहते हैं कनक माया है, कनक माया नहीं। कनक का अर्थ यहाँ पर क्या है? सोना। सभी लोग कहते हैं, ज्यादातर हम समाज में ये सुन सकते हैं कि जो सोना है, जो कनक है, वह क्या है? माया है। मगर ALLAMAPRABHU जी यहाँ पर कहते हैं वो माया नहीं है। फिर आगे वो कहते हैं, कहते हैं कामिनी माया है, कामिनी माया नहीं। कामिनी मतलब यहाँ पर क्या है? एक स्त्री, स्त्री एक बहुत ही सुंदर सी स्त्री, सुंदरी। ज्यादातर लोग कहते हैं जो सुंदर स्त्रियां होते हैं, फिर जो स्त्रियां होते हैं वही माया है इस संसार में। और आगे कहते हैं माटी माया है, माटी माया नहीं। देखिए ज्यादातर हम समाज में या फिर लोगों के मुंह से ये सुन सकते हैं कि ये जो माटी है वह माया है। देखिए कहते हैं माटी माया है, मगर ALLAMAPRABHU जी के अनुसार माटी भी माया नहीं है। जिस तरह समाज में प्रचलित है कि क्या है, स्त्री, सोना और ये जो माटी है ये क्या है, माया है। कभी भी इसके सामने या फिर इसके पीछे जो है नहीं पड़ना है। फिर ALLAMAPRABHU जी कहते हैं ये सभी माया नहीं है, तो फिर क्या माया है? देखिए वो आगे कहते हैं कि मन के आगे जो चाह है वही माया गुहेश्वर। गुहेश्वर मतलब ये उनका अंकित नाम है, इसे याद रखिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मन के आगे जो चाह रहती है वही माया है। असल में क्या है, हमारे मन में, हर एक व्यक्ति के मन में जो चाह, चाह मतलब क्या है यहाँ पर, इच्छा, आशा, मतलब जो मन में जो इच्छाएं रहती है वही असल में माया है। इस तरह यहाँ पर ALLAMAPRABHU जी कहते हैं। एक व्यक्ति स्त्री को पसंद करता है, एक सुंदर स्त्री को देखता है, उसके मोह में पड़ जाता है, वो उसे पसंद करता है। असल में वो पसंद, वो स्त्री माया नहीं यहाँ पर, वो जो पसंद है, वो जो इच्छाएं उसके मन में पैदा होती है वही क्या है यहाँ पर, माया है। और उसके बाद देखिए माटी का अर्थ यहाँ पर क्या है, मिट्टी मतलब यहाँ पर जमीन जायदाद के लिए भाई भाई को मार देता है, पिता और पुत्र में झगड़ा होता है। तो असल में कहते हैं कि इसी के कारण ये सब हुआ, यही माया है करके। ऐसा नहीं है। उन लोगों के मन में जो चाह है, हाँ ये जमीन मुझे चाहिए, हाँ ये जमीन मुझे चाहिए, जायदाद मेरी है, ये जो इच्छा है, ये जो चाह है, असल में वो माया है। देखिए सोने को देखकर, बहुत सारे सोने को देखकर क्या है, कुछ लोग उसे इतना पसंद करते हैं, फिर उसकी माया में पड़कर कोई कहते हैं कि उसकी माया में पड़े, असल में वो माया नहीं, जो उसे पसंद करते हैं, जो मन में जो चाह रहती है, उसे पाने की जो चाह रहती है वही माया है। इसीलिए हम देख सकते हैं कितने सारे चोरी और सोने के लिए भी क्या है, यहाँ तक कि खून खराबा भी हुआ है। तो यहाँ पर ये तीनों माया नहीं है। माया क्या है यहाँ पर? मन में जो चाह है। इन तीनों को कौन चाहता है? मन चाहता है। एक सुंदर स्त्री को देखने पर पुरुष का मन करता है, मन चाहता है, वो चाह यहाँ पर क्या है? माया है। सोने को देखने पर उसे पाने की और मिट्टी या फिर मतलब जमीन जायदाद को पाने की जो इच्छा मन में होती है, असल में वो इच्छा माया है। इसीलिए ALLAMAPRABHU जी यहाँ पर क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं, उन इच्छाओं पर रोक लगाने के लिए यहाँ पर वो कहते हैं। सही तो है। देखिए अगर एक व्यक्ति अपनी सभी इच्छाओं पर, मतलब इसके साथ साथ मद, मोह, लोभ, क्रोध आदि पर अगर वह रोक लगा देगा, आदि पर वह एक अधिकार जो है प्राप्त कर लेगा, तो वो क्या है यहाँ पर व्यक्ति जो है कोई भी गलत काम, कोई भी बुरा काम वह नहीं कर सकता। देखिए इसके लिए एक अच्छा या फिर एक छोटी सी उदाहरण हम देख सकते हैं। ये जो अत्याचार स्त्रियों पर हो रही है, ये जो अत्याचार स्त्रियों पर हो रही है किसके कारण? उसी लोभ के कारण। सोना अगर कोई पहनता है तो उसको छीनने के लिए जो है यहाँ पर खून खराबा होता है, चोरी करते हैं लोग, चोरी करते हैं, भाई भाई में झगड़ा होती है, भाई भाई को मार देता है और क्या है पति पत्नी को मार देता है। ये सभी खून खराबा, ये सभी किसके कारण हो रहा है? इसी माया के कारण। माया मतलब यहाँ पर क्या है? इच्छा। ये जो मन का जो मोह है वही असल में माया है। अगर मन के मोह पर हम काबू कर लेंगे, मन के मोह, लोभ और उसके साथ साथ मद, क्रोध, इन सब पर अगर हम क्या है काबू प्राप्त कर लेंगे तो क्या है समाज में वो सभी जो दुष्कर्म है वो नहीं हो सकता करके कहते हैं। तो इस वचन के जरिए वो मन के मोह पर अंकुश डालने के लिए, मन के मोह पर अंकुश डालने के लिए वो क्या है एक संदेश देते हैं। नेक्स्ट BASAVANNA जी का।
ज्ञान से अज्ञान दूर होता है, ज्योति से तमंद दूर होता है, सत्य से असत्य दूर होता है, पारस से लोहत्व दूर होता है। आपके शरणों के अनुभव से मेरा भव छूट गया, कूडल संगम देवा। देखिए, ये बसवेश्वर मतलब BASAVANNA जी का एक वचन है। इस वचन के जो अर्थ है उसे जानने से पहले कन्नड़ में इस वचन की रूप को हम यहाँ पर देखेंगे। ಜ್ಞಾನದ ಬಲದಿಂದ ಅಜ್ಞಾನದ ಕೇಡು ನೋಡಯ್ಯ, ಜ್ಯೋತಿಯ ಬಲದಿಂದ ತಮಂದದ ಕೇಡು ನೋಡಯ್ಯ, ಸತ್ಯದ ಬಲದಿಂದ ಅಸತ್ಯದ ಕೇಡು ನೋಡಯ್ಯ, ಪರುಷದ ಬಲದಿಂದ ಅವಲೋಹದ ಕೇಡು ನೋಡಯ್ಯ, ಕೂಡಲ ಸಂಗನ ಶರಣರ ಅನುಭಾವದ ಬಲದಿಂದ ಎನ್ನ ಭವದ ಕೇಡು ನೋಡಯ್ಯ. देखिए, यहाँ पर कूडल संगम देवा जो है ये उनका अंकित नाम है। कूडल संगम देवा BASAVANNA जी का अंकित नाम है, इसे आपको अच्छे से याद रखना है। यहाँ पर BASAVANNA जी क्या कह रहे हैं, ज्ञान से अज्ञान दूर होता है। अगर अज्ञान को एक व्यक्ति हो या फिर एक समाज हो, संसार को या फिर एक व्यक्ति को अज्ञान से दूर करना है तो वहां पर ज्ञान की आवश्यकता पड़ती है। जब हर एक व्यक्ति में ज्ञान प्राप्त होता है तो उस ज्ञान के शक्ति से अज्ञान दूर होता है। वही ज्योति से तमंद दूर होता है। देखिए, तमंद मतलब यहाँ पर क्या है, अंधकार। क्या है तमंद का अर्थ? अंधकार है। अंधकार मतलब अंधेरा। तमंद का अर्थ यहाँ पर क्या है, अंधेरा। अगर आप अंधेरे को दूर करना चाहते हो तो वहां पर ज्योति की, प्रकाश की आवश्यकता है। जिस तरह क्या है यहाँ पर ज्योति से यहाँ पर अंधकार दूर होती है, वैसे ही सत्य से असत्य दूर होता है। किस तरह यहाँ पर ज्योति से अंधकार दूर होता है, वैसे ही सत्य से असत्य दूर होता है करके कह रहे हैं। जब संसार में हर कोई यहाँ पर सच बोलेगा तो जो असत्य है, असत्य मतलब यहाँ पर क्या है, झूठ। असत्य मतलब क्या है यहाँ पर, झूठ है। तो क्या है वो अपने आप ही यहाँ पर दूर भाग जाएगा। ज्ञान अज्ञान, सत्य असत्य, ये दोनों क्या है यहाँ पर अपोजिट वर्ड है, विलोम शब्द है, याद रखिए। सत्य असत्य, ज्ञान अज्ञान विलोम शब्द है।
तो किस तरह यहाँ पर ज्योति जलाने पर या फिर सूरज का उगने पर रात का जो अंधेरा है वो दूर होता है। सूरज की सुनहरी किरणों से रात की जो अंधेरा है वो दूर होता है पूरे संसार से। या फिर एक घर में एक छोटी सी दिया जलाने पर पूरे घर की जो अंधेरा है वो दूर होता है। वैसे ही ज्ञान रूपी ज्योति से अज्ञान दूर होता है, वैसे ही सत्य से असत्य यहाँ पर दूर होता है। और एक उदाहरण वो देते हैं, पारस से लोहत्व दूर होता है। देखिए पारस मतलब ये एक स्पर्शमणि है। क्या है पारस मतलब? एक स्पर्शमणि, वो भी कल्पित पत्थर है। साहित्य में इसका प्रयोग करते हैं। देखिए यहाँ पर कहा जाता है जो स्पर्शमणि है, जो पारस है, उसे लोहे पर लगाने से या फिर उसे लोहे से स्पर्श कराने पर क्या होता है, वो जो लोहा है सोने में बदल जाता है, वो जो लोहा है सोना बन जाता है। इस तरह एक कल्पना जो है यहाँ पर किया जाता है। तो इसीलिए उन्होंने कहा है पारस से लोहत्व दूर होता है। पारस नमक ये जो स्पर्श मणि है इसे लोहे पर स्पर्श करने से क्या होता है, वो जो लोह लोहा है वो सोना बन जाता है। तो इस तरह उसका जो लोहत्व है वो दूर हो जाता है। वैसे ही आपके शरणों के अनुभव से मेरा भव छूट गया। आपके मतलब यहाँ पर क्या है, भगवान के। ये जो अनुभव है इसका यहाँ पर अर्थ जो है विभिन्न रूप से किया जाता है। अनुभाव मतलब यहाँ पर क्या है, उसका एक अर्थ यहाँ पर इस तरह है कि जो भगवान की अनुभूति प्राप्त करते हैं, जो लोग भगवान की अनुभूति प्राप्त करते हैं उनसे जो चर्चा की जाती है उसको भी यहाँ पर अनुभव कहा जाता है। और एक जो अर्थ है यहाँ पर वो इस तरह है कि भगवान से साक्षात्कार प्राप्त करना। तो इसका अर्थ यहाँ पर क्या है, जो आपके शरण है, मतलब जो आपके शिव शरण है उनके अनुभव से, मतलब उनके साथ चर्चा विमर्शा करने से, जो शिव शरण है, हे चन्न मल्लिकार्जुन देवा, आपके जो शिव शरण है उनसे यहाँ पर चर्चा विमर्शा करने से या फिर उनके प्रभाव से मेरे सारे भव जो है इस लौकिक संसार में मेरे सारे बहु बाधा जो है वह टूट गया चन्न मल्लिकार्जुना देवा करके वो कह रहे हैं। तो यहाँ पर अपनी भक्ति को वह प्रकट कर रहे हैं और भक्ति की महत्वता को भी, उसके साथ साथ शिव शरणों की महत्वता को भी वो यहाँ पर प्रकट करते हैं। अगर शिव शरणों के जिनके यहाँ पर साक्षात्कार जो है भगवान से हुई है, उनके प्रभाव से ही, उनके साथ चर्चा विमर्शा करने से या फिर सत्संग से क्या होता है यहाँ पर सारे भव छूट जाता है करके यहाँ पर वह BASAVANNA जी कह रहे हैं।
तो इस तरह BASAVANNA जी यहाँ पर क्या कहते हैं, जिस तरह ज्ञान से अज्ञान, ज्योति से अंधकार और सत्य से असत्य और पारस से लोहत्व दूर होता है, वैसे ही शिवशरणों के अनुभव से जो है सारे भव जो है वह छूट जाता है, भव बाधाएं इस संसार में छूट जाती है करके यहाँ पर वो कहते हुए शिव शरणों की महत्वता, भक्ति की महत्वता को वो यहाँ पर समझा रहे हैं। नेक्स्ट आखिरी वचन जो है यहाँ पर वो किसका दिया है आप लोगों को, AKKAMAHADEVI जी का। देखिए यहाँ पर पर्वत पर बसाकर घर जंगली जानवरों से क्या डरना, सागर किनारे बसाकर घर लहरों से क्या डरना, हाट में बसाकर घर शोरगुल से क्या डरना, चन्ना मल्लिकार्जुना सुनो, जगत में जन्म लेने पर स्तुति निंदा से क्या डरना, मन में क्रोध ना करके समचित्त रहना चाहिए। देखिए यहाँ पर चन्ना मल्लिकार्जुना क्या है, AKKAMAHADEVI जी का अंकित नाम है। तो इसके जो अर्थ है उसे देखने से पहले, इसका सार देखने से पहले हम कन्नड़ में इसका जो मूल रूप है उसे हम देखेंगे। ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೊಂದು ಮನೆಯ ಮಾಡಿ ಮೃಗಗಳಿಗಂಜಿದೊಡೆಂತಯ್ಯ, ಸಮುದ್ರದ ತಡಿಯಲೊಂದು ಮನೆಯ ಮಾಡಿ ನೊರೆ ತೆರೆಗಳಿಗಂಜಿದೊಡೆಂತಯ್ಯ, ಸಂತೆಯೊಳಗೊಂದು ಮನೆಯ ಮಾಡಿ ಶಬ್ದಕ್ಕೆ ನಾಚಿದೊಡೆಂತಯ್ಯ, ಚನ್ನ ಮಲ್ಲಿಕಾರ್ಜುನ ದೇವ ಕೇಳಯ್ಯ, ಲೋಕದೊಳಗೆ ಹುಟ್ಟಿದ ಬಳಿಕ ಸ್ತುತಿ ನಿಂದೆಗಳು ಬಂದರೆ ಮನದಲ್ಲಿ ಕೋಪವ ತಾಳದೆ ಸಮಾಧಾನಿಯಾಗಿರಬೇಕು. बहुत ही सुंदर से AKKAMAHADEVI जी ने इसकी रचना की है। देखिए AKKAMAHADEVI जी यहाँ पर कहती है कि पर्वत पर बसाकर घर जंगली जानवरों से क्या डरना। हम लोग अगर पर्वत पर घर बसाते हैं तो जंगली जानवरों से डरने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये तो क्या है, आए दिन की बात है, हर दिन की बात है। अगर हम पर्वत पर घर बसाएंगे, अगर हम पर्वत पर घर बसाएंगे तो जंगली जानवरों से तो क्या है, हर दिन यहाँ पर मुलाकात होती ही रहती है, तो उसे क्यों डरनी है। और उसके बाद आगे कहते हैं समुंदर के किनारे, मतलब सागर किनारे बसाकर घर लहरों से क्या डरना। अगर घर को सागर के किनारे पर ही बनाया है तो लहरों से क्यों डरनी है, लहरें तो आती ही रहती है, तो उससे क्यों डरना है। वही अगर आप हाट में देखिए, हाट का मतलब यहाँ पर क्या है, बाजार। हाट मतलब यहाँ पर क्या है, बाजार। तो हाट में बसा कर घर, मतलब अगर आपने बाजार के बीच में ही अगर घर बनाया है तो ये शोरगुल से क्यों डरनी है।
तो बाजार है तो शोरगुल तो रहती ही है, बाजार में इतना शोर रहता है, ये तो हर वक्त की बात है, फिर इससे क्यों डरनी है करके वो प्रश्न करती है AKKAMAHADEVI जी। और आगे कहती है, वैसे ही जिस तरह पर्वत पर बसा कर घर जंगली जानवरों से नहीं डरना है, और जिस तरह समुद्र के किनारे बसा कर घर क्या है लहरों से नहीं डरना है, और बाजार में बसा कर घर यहाँ पर शोरगुल से नहीं डरनी है, वैसे ही अगर जगत में जन्म लिया है तो इस लौकिक जगत में अगर हमने जन्म लिया है तो स्तुति निंदा से, स्तुति निंदा से यहाँ पर डरने की आवश्यकता नहीं है करके कह रही है। देखिए समाज में, समाज में लोगों की मनस्थिति कुछ इस तरह है कि आप कुछ भी करो यहाँ पर आपकी स्तुति निंदा तो होती ही रहती है, आपकी स्तुति निंदा होती ही रहती है, तो ऐसे में क्यों डरनी है? बहुत सारे लोग इसी स्तुति निंदा से डरकर क्या है, बहुत सारे लोगों ने आगे बढ़ना छोड़ दी है। आजकल के लोगों में तो क्या है, मनस्थिति उनकी इतना यहाँ पर वीक है कि कुछ लोग स्तुति निंदा से डरकर आत्महत्या कर लेते हैं। क्यों ऐसे? तो इसीलिए AKKAMAHADEVI जी कह रही है, अगर आपने इस समाज में, इस दुनिया में जन्म लिया है तो यहाँ पर स्तुति निंदा से नहीं डरनी है। ये तो हर दिन की बात है। जिस तरह समुद्र के किनारे पर आप घर बसाते हो तो लहरें किस तरह आती ही रहती है, उसके सामना आप पल पल करते ही रहते हो, वैसे ही स्तुति निंदा भी है, वैसे ही स्तुति निंदा भी है। लोग आपके बारे में जरूर बातें करेंगे, लोग आपके बारे में जरूर बातें करेंगे, तो उसे क्यों डरनी है? अगर आप अच्छा काम करो, बुरा काम करो, लोग तो क्या है आपके बारे में बातें करते ही रहते हैं, आपकी स्तुति निंदा करते ही रहते हैं, आपके बारे में व्यंग्य करते हैं, आपके बारे में बुरा बात कर सकते हैं, ये तो हमेशा की बात है। तो इसीलिए उसे डरने की क्या आवश्यकता है करके यहाँ पर प्रश्न कर रही है। तो इसीलिए अगर क्या है ऐसी स्तुति निंदा का सामना अगर करनी पड़े, स्तुति निंदा की सामना अगर करनी पड़े तो क्या करना है, मन में क्रोध ना करते हुए। क्रोध मतलब क्या है यहाँ पर? गुस्सा। क्रोध का अर्थ यहाँ पर क्या है? गुस्सा। तो क्रोध ना करते हुए समचित्त से रहना चाहिए। क्या है समचित्त का अर्थ यहाँ पर? वह जिसका मन सब अवस्था में समान रहता है, जिसका मन सब अवस्था में समान रहता है। तो ऐसे ही क्या है, समचित्त जो है हर एक व्यक्ति में होना चाहिए। वही समचित्त क्या है, उसे हर मुश्किल हर कठिनाइयों से सामना करने की हिम्मत यहाँ पर देती है। इसीलिए AKKAMAHADEVI जी यहाँ पर ऐसी बातें कर रही हैं। समचित्त रहो, आपके बारे में कोई कुछ भी बातें करे, कुछ भी बातें करे, परेशान ना होना और ना ही डरना और ना ही क्रोधित होना। तो यहाँ पर क्रोध की, भय की आवश्यकता नहीं है, ना ही चिंता की आवश्यकता है। समचित्त से क्या है, आप आगे बढ़ते जाइए, समाज के सामना जो है करते जाइए करके यहाँ पर AKKAMAHADEVI जी कह रही है। देखिए अभी जो इतने सारे जो वचन हमने देखे, तीन वचन यहाँ पर हमने देखा। ALLAMAPRABHU जी का जो वचन था उसमें उन्होंने क्या कहा है, यहाँ पर माया जो है उसके बारे में उन्होंने चर्चा की है। तो ALLAMAPRABHU जी की जो माया है उससे संबंधित विचारधारा ये है। संसार में कहते हैं यहाँ पर जो भी आंखों को दिखता है वो सभी माया है, असल में वो माया नहीं जो उसे चाहते हैं, जो उन चीजों को एग्जाम्पल यहाँ पर माटी, सुंदर स्त्री और सोने को यहाँ पर लिया है उन्होंने, तो वो माया नहीं है। असल में जो आप उसे चाहते हो, जो आपकी इच्छा है, वही माया है करके ALLAMAPRABHU जी ने कहा है। वो इससे पहले भी गौतम बुद्ध जी ने भी एक बात कही थी, क्या है, इच्छा ही क्या है, सब दुखों के मूल है, आसे ये दुख के मूला। तो उसी के अनुसार ही तो अभी ALLAMAPRABHU जी ही बोल रहे हैं कि जो इच्छा है वही क्या है, यहाँ पर माया है। उसी माया के चलते हुए अगर आप उस माया में पड़ेंगे तो क्या है, आप दुख में डूबे रहेंगे करके ALLAMAPRABHU जी कह रहे हैं। और नेक्स्ट BASAVANNA जी यहाँ पर क्या कहते हैं कि ज्ञान से अज्ञान दूर होता है, ज्योति से अंधकार दूर होती है और उसके बाद सत्य से असत्य दूर होता है। वैसे ही यहाँ पर क्या है, शिव शरणों की, मतलब जो शिव शरण है, जो संत महात्मा है, उनके अनुभव से, मतलब सत्संग से, ये भी कह सकते हैं हम, सत्संग से क्या है, सारे यहाँ पर बहु बाधाएं जो है संसार में वह दूर हो जाती है। इसीलिए सत्संग में रहने के लिए वो कहते हैं एक अच्छा संग जो है वो रहना बहुत ही जरूरी है। कबीरदास जी ने भी क्या है सत्संग के बारे में यहाँ पर कहा है, हम देख सकते हैं Hindi साहित्य में भी। तो एक तो सत्संग की मतलब शिव शरणों की संग के बारे में, उनकी महत्व के बारे में और भक्ति के महत्व के बारे में यहाँ पर हम देख सकते हैं। वही उनकी वचन को अगर आज के लिए अगर हम देखेंगे तो क्या कह सकते हैं, जो सत्संग है, एक अच्छा संग जो है वो रहना बहुत ही जरूरी है करके। वही अभी AKKAMAHADEVI जी की जो वचन है, उसमें वो कहते हैं कि समुद्र के तट पर रहने से लहरों से नहीं डरनी है और पर्वत पर घर बसाकर जंगली जानवरों से नहीं डरनी है और बाजार में घर बनाकर शोरगुल से क्यों डरनी है। इस तरह प्रश्न करते हुए वैसे ही इस समाज में, इस संसार में, इस दुनिया में जन्म लेने पर क्या है, स्तुति निंदा के सामना हमें पल पल करनी पड़ती है, तो फिर उसे क्यों डरनी है। इसीलिए क्रोध ना करते हुए हमेशा समचित्त से रहने के लिए वो कह रही है। देखिए आज के समय के लिए तो ये बहुत ही ज़रूरी है समचित्त से रहना। लोग जो है आजकल छोटी छोटी बात पर गुस्सा हो जाते हैं, यहाँ तक कि छोटी छोटी बातों के लिए गुस्सा होकर खून तक कर देते हैं। इसीलिए क्रोध, चिंता और भय से दूर रहकर, स्तुति निंदा से यहाँ पर क्या है, ड, ना डरते हुए हमेशा समचित्त से रहने के लिए यहाँ पर AKKAMAHADEVI जी कहती है। इसीलिए जिस तरह यहाँ पर हम कबीरदास जी, रैदास जी की या फिर जो भक्त संत कवि है उनकी वचनों, उनकी साहित्य को जो हम किस तरह सर्वकालिक सत्य कहते हैं, वैसे ही ये जो बारहवीं शती के जो वचनकार है, चाहे BASAVANNA हो, ALLAMAPRABHU हो या फिर AKKAMAHADEVI या फिर अन्य शिवशरणों के जो वचन है वो भी यहाँ पर सर्वकालिक सत्य ही ठहरते हैं। इनसे आज भी क्या है, बहुत कुछ सीख जो है हम लोगों को मिलती है। इस वचन साहित्य को जो है, इस युग को जो है कन्नड़ साहित्य का स्वर्ण युग यहाँ पर माना गया है। धन्यवाद।